हाई गाईज, वेल्कम तो माई यूटूब चैनल किरन की दुनिया, आज मैं आप लोगों के लिए बनाने जा रहे हूँ, पनीर मसाला, पनीर मसाला बनाने के लिए मैंने ये सारी सबजीयां ली हैं, और ये लिया है पनीर कम से कम 200 ग्राम, और अब चलिए पनीर मसाला रेडी करते हैं कि फ्रेंट्स, पहले सारी सबजीयां अच्छे से ढूलेंगे गया है, amb ये الد verbess अब इस साफ़ करके और सारी सबजी काड़ कर और पनीर भी पिस्क कर लेंगे यह देखिए फ्रेंट्स मैंने इसमें डाल दिया हलका सा तेल आपको ज्यादा आयल इखाना है तो आप और अड़ कर सकते हैं नहीं तो इतना सुफिसेंट है अब इसमें हम अड़ कर देंगे जीरा तू पिंच हींग अब इसे हम भून लेते हैं जो हमने पेस्ट बनाया है और इसी के साथ हमें एड़ कर देना है पस्तूरी लाल मिर्च इसका करद काफी अच्छा आता है हाप स्पून हल्डी इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसे हल्का ब्राउन होने तक हम भूनेंगे और कुछ मैंने खड़े-खड़े लहसन भी डाल दिये हैं यह काफी अच्छा होता है इस आपकी च्वाइस के उपवार है क्राइंस हल्का हल्का इसे हल्के हाथों से हम इसे चलाते रहेंगे जिससे जल न पाए हाफ स्पून डाल देंगे पीसी हुई धनिया और इसे भी अच्छे से भून लेंगे जब यह पेस्ट तेल छोड़ने लगे फिर इसमें हमें एड करना है सिम्ला मिर्च इसे भी भूल लेना है पेस्ट छोड़ने लगा है अब इसमें हम एड कर देते हैं यह जो मैंने बना चॉप किया है सिम्ला मिर्च इसे भी अच्छे से भून लेंगे इसी पेस्ट में और इसमें डाल देंगे हलका सा नमक जिससे यह सिम्ला मिर्च अच्छे से कुख हो जाए अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढख कर रख देंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए यह देखिए फ्रेंस हमारी सब्गी हो गई है सिम्ला मिर्च अब इसमें हम एड़ कर देते हैं हलका सा वाटर सिम्ला मिर्च काफी कुख हो गए फ्रेंस और यह देखिए तेल भी छोड़ रहा है तो चलिए फिराव रेडी करते हैं यह मैंने जो पेश्ट बनाया था उसका पानी है अभी इसमें और पानी लगेगा यह देखिए अभी हम पानी इसमें नहीं एड़ करेंगे थोड़ा सा यह जो पनीर है इसको भी भूल लेंगे इसके उपर उपर सब्जियां डाल देंगे हम और फिर इसके बाद पानी आड़ करेंगे हमें ज्यादा जूसी सब्जी नहीं बना रही है फ्रेंट्स दो मिनिट हो गए है और अब मैं इसमें कम से कम स्रिफ एक कटोरी पानी आड़ कर देती हूं अब कम से कम इसे चार से पांच मिनिट तक इसे कुक कर लेंगे और अब इसे में ढख देती हूं यह देखिए फ्रेंट्स हमारी सब्जी बनकर वेड़ी है पनीर मसाला यह देखिए काफी टेश्टी बनी है आप भी बनाएए और खाईए और अपना आन्मों मेरे कमेंड बाक्स पर सेयर करने नहीं हो लिएगा फ्रेंट्स और आप ऐसे ही सहयोग बनाए रहिए इससे मुझे मनोवल मीलता है और मैं आप के लिए अच्छी अच्छी रेस्पी लेकर आऊंगी और कमेंड करना तो बिल्कुल मदभूलिए इसके उपर से गार्मिश कर देंगे धरी धनिया की और गैस को आफ कर देते हैं थोड़ी सी और अड़ कर देंगे धनिया की खुच्छी लगती है फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगली वीडियो में और प्लीज फ्रेंड मेरी वीडियो लाइक सब्सक्राइब से जरूर करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें ओके बाई बाई टेक केर थैंक्यो फॉर वाचिंग माई वीडियो